जारखन में समय समय पर भूख से मौध की खबरें आती वैसे तो भूख से मौध की कोई आधिकारिक पूस्टी नहीं होती क्योंकि मौध को भूख के बजाए कुपोशन से जोड़ दिया जाता है कुपोशन मतलब संतुलित आहार का नमिका सामान्य बोलचाल की भासा में हम बोल देते हैं कि कोई भूख से मर रहा है तो कोई खाते खाते मर रहा है केंद्र से लेकर राज्य सरकार तक का यह प्रियास है कि कोई भी व्यक्ति भूखे न सोए इसके लिए सार्बजनिक जन वित्रन प्रणाली की व्यवस्था की गई है जहां जरुरत मंदों को प्रसासन द्वारा उपलब्ध कराए गए रासन कार्ड पर उन्हें रासन दिया जाता है लेकिन दुमका में गरीवों के निवाले पर सुखी संपन लोग कबजा जमाये यह हम नहीं कह रहे दुमका प्रखंड का आकड़ा या बता रहा है कि अवध रासन उठाओ के खिलाब प्रसासन ने जब सकती दिखानी शुरू की तो महस कुछ महिनों के भीतर ही दुमका प्रखंड में 400 से ज्यादा सुखी संपन लोगों ने रासन कार्ड सरेंडर करवा दिया समय समय पर प्रखंड विकास पदाधिकारी राजेस कुमार सिनह द्वारा और चक छापमारी की जाती है जिसमें कई चौकाने वाले तथे सामने आते हैं अब आज की ही कार्जबाई की बात करें तो अवैध रासन उठाओ के खिलाब प्रखंड विकास पदाधिकारी ने अभियान चलाया तो पोकरा चौक के समीप एक ऐसे परिवार के घर पहुँचे जिन्हें एक नहीं दो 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 मंजिला भवन है ग्रिह स्वामी सरकारी सेवा से निब्रित हुए हैं एक बेटा सरकारी नौकरी कर रहा है वहीं दूसरे बेटे की मौत अगस्त 2018 में होने के बाबजूर उसके नाम से रासन का उठाओ अनवरत किया जा रहा है वहीं कुमार पाड़ा के रामी बगवन मुहला में एक ऐसे परिवार के घर पर छापे मारी की गई जहां आलिसान चारमंजिला इमारत खड़ी है अस्थानिय लोगों से पूस्ताच में पता चला कि इनके और जगह भी घर हैं जहां परिवार के सदस्य रहते हैं इनके बारे में भी कहा जा रहा है कि सुखी संपन होने के बाबजूत या बरसों से रासन का उठाओ कर रहे हैं इस बाबत सदर बीडियो राजेस कुमार सिन्हा ने कहा कि अवयद तरीके से रासन उठाओ करने वाले लोगों से रासन की कीमत वसूल की जाएगी साथ ही संबंधित जन वित्रण प्रणाली विक्रेता पर भी कार्जवाई की अंसंसा की जाएगी है चार सल पहले बड़ फिर वी रासन उठा रहे हैं एक और मकान बगल में हैं उनका किराया पर लिए हुए हैं और फिर वी उठा रहे हैं तो आज डिलर के भी लाइसेंस अम्लोंत करने का अनुसंसा कर रहे हैं साथ में जो लाभू जो उठा रहे अनुसे रिकवरी करेंगे उसके बाद एक और जानकारी मिला कुमार पाड़ा में को तिर्मंजिला मकान है काफी बड़ा मकान है और आठ लोग उसे काड़ में हैं और हर महिने चालिस किलो नियमित अनाज और चालिस किलो जो प्रदाल मंत्री फ्री अनाज मिलता है मुफ्त है उसी कि अज़ीता रहे हैं जब की तक किसा लोगों सरकार आम लोगों को गरिवी रेखा से उपर उठाने के लिए कई तरह की योजनाएं चला रहे हैं। जिसका लाव वर्सों से लोग ले रहे हैं। इसके बाबजूद सरकारी आंकडों में वह गरीब ही बने हुए। नतीजा यह होता है कि वह वास्तविक स्थिती में सुखी संपन्न होने के बाबजूद गरीब परिवार के हक को मार रहे हैं। जब तक वैसे लोगों की आत्मा उन्हें धिकारेगी नहीं तब तक इस तरह के फर्जी वाड़े पर अंकुस लगाना प्रसासन के समक्ष कड़ी चुनोती होगी। The News Post के लिए दुंका से पंचम कुमार ज्या।